हलो दोस्तो हम लोग लेंथ का वर्कसित वन बनारा है चलिए सुरू करते हैं select the correct unit from the box to measure the following length जैसे मीटर का short form M है दोस्तो सेंटीमेटर का CM है और किलोमेटर का KM है अब यहां भरना है कि कौन होगा length of your escut escut या shorts जो पहनते हैं दोस्तो यह किलोमेटर तो बहुत लंबा होता है आपका स्कूल जाते हैं बहुत दूर-दूर तो वो किलोमेटर होगा तो यह सेंटीमेटर होगा क्योंकि बहुत इसकट तो बहुत छोटा होता है यह सेंटीमेटर होगा जैसे पचीश सेंटिमेटर, तीस सेंटिमेटर, इस टाइप से होती हैं सेंटिमेटर होगा पहला तो A नमर का एंसर क्या होगा दोस्तो सेंटिमेटर, C यम, B नमर में height of your room, the height जो होता है दोस्तो room का मीटर में होगा उसके बाद है, breath of your math book, math book का चावराई जो होता है वो भी सेंटिमेटर होगा, C नमर का भी सेंटिमेटर होगा दोस्तो अगला है, distance between daily to agra, तो D नमर किलो मेटर में होगा उसके बाद E नमर में है, length of your thumb, thumb का जो होता है वो भी सेंटिमेटर, thumb मतलब होता है अंगुठा उसके बाद F नमर है, distance between earth and moon, ये भी किलो मेटर में है दोस्तो कितना किलो मेटर है, earth and moon, 3,84,000 किलो मेटर, उसके बाद G में है, length of, kennel, kennel मतलब सुरंग, ये भी मीटर में होता है दोस्तो उसके बाद है, H में है, length of needed to stitch a certain, मतलब length of needed to stitch, ये भी होगा दोस्तो किसमें, तो ये centimeter में अगला है, fill in the blanks, the biggest unit of length, length का biggest unit है दोस्तो तो ये दू नमर का बता रहा हूँ, है दू नमर का length का biggest unit वो किलो मेटर है, है उसके बाद B में है, one kilometer equal to 1000 meter होता है, C में है, the extended unit of length is, वो होता है, दोस्तो क्या, तो meter होता है, उसके बाद है, D नमर में है, the length of a railway track is measured in, तो ये kilometer में इसको भी मापा जाता है, दोस्तो अगर आप मेरे channel पे नहीं है, तो subscribe जरूर कीजिए, thank you